पांचवे सिख गुरू अरजुन देव के शहीद दिवस के मौके पर सिख समाज ने बालको नगर के गुरुद्वारे में शांती पाठ का आयोजन किया इस आउसर पर गुरुद्वारे में विशाल लंगर भी आयोजित हुआ नगर के विफिन स्थानों पर शबीले लगाई गई और सिख यूकों ने लोगों को शर्बत और चने वित्रित कर गुरू अरजुन देव के प्रती स्धानजली अरपित की मानेता है कि समाज में भाईचारे और सहाद्रों की भावना को बलहरा देने के उद्देश्य से पाच्वे सिख गुरू अरजुन देव ने संप्रदाइक ताक्तों के सामने जुबने स्विकार नहीं किया उसी तरी में गुरजारे में लंगर का आयोजम किया गया और नगर के विफिन ने स्थानों कर शबी ये लगाई गई पाच्वे से खाया देख सामने स्थानों पाफ सामने पाफ सामने लगए जबसे दो उसे नहीं जाए नहीं है गुरु अर्जंदियों की शहादत और उनके कारेों के विशय में और अधिल जानकारी दे रही हैं गुरु द्वारे के मुख्य ग्रंथी बाबा हर्जिंदर से शीदी द्यारे के उपर में इतनी तब्ती गर्मी के अंदर में उनको रेत के उपर शीर के उपर में डाल के तब्ती तवी के उपर में बिटा कर उनको शीद किया गया उनकी याद में सब के मन को शान्त करने के लिए उतनी गर्मी के अंदर में को सुनूरसा संगत के खातर हिंदु धर्म की खातर उन्होंने अपने को बलिदान किया उसकी खादर जो है सब को मन्क में शांती और प्रेम भानना बनाने के लिए परशाद चने का और शर्वत का परशाद जो है सब को बड़ा जाता है तांके सब उनके जो उन्होंने जिस काम के लिए जिस कौम के लिए उन्होंने शीदी दी और ये जांगीर के समय में उन्होंने साथ संगत के जो इस टाम की उनकी माया जो जमा की होई थी जो उन्होंने पंध धर्म के लिए सब जमा की थी उन्होंने उनको दो लाखर प्यास लाना उनके उपर में लगान लगाने की उन्होंने कोशिस की लेकिन उन्होंने बोल दिया कि ये संगत का पैसा है हम ये पैसा जो है उनको नहीं देंगे हम ये संगत का पैसा संगत के बीच में खर्च करेंगे उनके काम में उनके गृरीवी में जो उनके लोग हैं उनके बीच में उनकी मदद के लिए पैसे को यूज करेंगे अपने खुद की अचारी के लिए त्यार है। बाकि हम उनकी ऐसे शिवत उनकी ऐसे लिखने में हम लोग नई करने लिए त्यार हैं। इस विज्वार उन्हें निराज होके उन्हें उनिको जाके शीद किया गया, रावी के कंड़ के अंदर उपर में उनको बिठा के और उस समय के जो मुला और जो काजी थे उन्होंने उनके उपर फत्वा कस दिया और उनको शीद किया गया उनकी याद के अंदर में उनको शीदा दियाने मनाने के लिए ये परशाद बाटा जाता है